आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नए वीडियो में। आज हम चर्चा करेंगे tata motors के बारे में, जो ये कंसोलिडेशन फेज चल रहा है 300 टच करने के बाद क्या यहां से कितना नीचे गिर सकता है, उसका सरल भाषा में व्याख्या किया जाएगा टेक्निकल एनालिसिस के माध्यम से, और साथ ही साथ में बताए जाएंगे क्या होंगे सही लेवल अगर आपको री एंट्री करनी है tata motors में। लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ऊपर जाएगा ये स्टॉक। जिस तरह से मैनेजमेंट ने इसमें काम किया है, ये स्टॉक एक अपवर्ड ट्रेजेक्टरी शुरू कर दिया है। तो Tata motor is must have आपके पोर्टफोलियो में जो जरूर होना चाहिए। और ये कंसोलिडेशन फेज, क्या ये अच्छा फेज है यहां इसके लिए? जी हां, this is a very nice phase for Tata Motors consolidation के रेफरेंस में अगर बात की जाए। आइए चलकर सारी व्याख्या करते हैं और उसकी बताते हैं कि क्या पॉइंट ऑफ व्यू बन रहा है, और दो स्पेशल खबर हैं जो आपको समझाएंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें फंडामेंटली, एक लार्ज कैप कंपनी है और मैनेजमेंट बहुत स्ट्रांग विजन रखती है 2025 के लिए। जब से एन चंद्रशेखरन टाटा ग्रुप्स के पूरे एमडी सीईओ बने हैं, तो उन्होंने ग्रुप के चेयरमैन बने हैं, तब से उन्होंने इसकी कायापलट करने की शुरुआत की है tata motors की। आपको पता होगा इन्होंने 2020 में 98 पेटेंट्स लगाए हैं और बोला था अपने एम्प्लॉइज को कि मेरे साथ साथ में आपकी जॉब भी खतरे में है अगर हम इनोवेशन नहीं करेंगे tata motors पर। तो देखिए उसका रिजल्ट, हर तीन दिन में एक नया पेटेंट अप्रूव हुआ है उनका 2020 में। तो ये बहुत अच्छी कायापलट की है उन्होंने, और उसके साथ में आगे आने का विजन भी बहुत बड़ा है उनका। डेब्ट फ्री बनाना है कंपनी को बहुत जल्दी, और साथ ही साथ में लीडिंग इनोवेटर बनाना है। Please consult your financial adviser before investing in trading. अब अगर हम बात करें, जो सबसे पहली खबर है, Price हाइक कर रहे हैं। जैसे जैसे मेटल प्राइस इंक्रीज हो रहे हैं, जैसे जैसे प्लास्टिक प्राइस इंक्रीज कर रहे हैं, तो उसके हिसाब से Tata Motors all car passengers hike by rupees 26,000, up to 26,000 her car में बढ़ा दिए हैं। चाहे आप टियागो की बात करें, चाहे आप नेक्सॉन की बात करें, चाहे आप टाटा हैरियर की बात करें, सब पर प्राइस बढ़ा दिया है। और ये अभी इसी महीने जैन 22 से शुरू किया है, उससे पहले अगर आपने बुक की हुई है तो आपको उतना ही मिलेगा। देखिए, has confirm the price production for customer who have booked the vehicle on और बिफोर 21st। अगर आपने 21 जनवरी से पहले बुक किया है तो आपको प्राइस इंक्रीज नहीं है, बट अगर आपने उसके बाद बुक किया है तो ये बहुत इफेक्ट रहेगा आपके लिए पे। तो डोमेस्टिक रेंज की with immediate effect passenger vehicle segment में उन्होंने इंक्रीज कर दिया है because of the higher input cost. जैसे बताया, प्लास्टिक की कॉस्ट बढ़ गई है, स्टील की कॉस्ट बढ़ गई है, सेमीकंडक्टर्स की कॉस्ट बढ़ गई है, इसकी वजह से pass on the cost to the customer. यहां पर कस्टमर को कॉस्ट को पास कर रहे हैं, तो ये tata motors के लिए अच्छी खबर है। और ये tata motors अकेला नहीं है, मारुति सुजुकी ने उससे पहले ही इसकी कॉस्ट इंक्रीज कर दी थी यहां पर।
तो देखिए moving up from Tigor compact sedan, Nexon compact SUV, Altroz premium hatchback and Harrier mid size SUV exit criteria के हिसाब से उन्होंने उसको बनाया है अलग अलग रेंज में अलग अलग Price. अब अगर हम एल्ट्रोज की बात करें तो इस पे भी उन्होंने Price इंक्रीज कर दिया है और तीसरे क्वार्टर में अगर देखें highest individual sale in last 33 quarter में है। तो जहां पर कोविड की वजह से प्रॉब्लम चल रही है वहां पे पिछले 33 क्वार्टर की हाईएस्ट सेल आई है और ये जो मार्केट का व्यू बन रहा है अब एन चंद्रशेखरन के साथ में मिलकर tata मोटर के लिए वो बहुत बुलिश बन रहा है और यही रीजन है कि कहीं 110 का स्टॉक 300 तक चला गया था महज 200 रुपए में। देखिए दोस्तों, ये सारी की सारी चीजें बहुत बढ़िया है आपके लॉन्ग टर्म की दृष्टि से यहां पर। अब अगर हम आगे बात करें इसकी क्या हो सकती है आगे की रणनीति, तो देखिए नेक्सॉन में भी इन्होंने Price इंक्रीज कर दिया है, यहां पर सारी की सारी मॉडल पर Price इंक्रीज कर दिया है। Maruti Suzuki Swift facelift 90 PS launch expected very soon, तो ये भी एक अच्छा वर्जन है इनका यहाँ पर और इनके साथ में डायरेक्ट कंपटीशन देंगे इनको यहाँ पर। तो ये तो पहली खबर हुई हमारी। इसके साथ में आगे आने वाले समय में ये ग्रोथ इसकी बढ़ेगी बढ़ेगी यहाँ से। Tata Motors एक बढ़िया कंपनी है, दोनों ने बड़ा Price बढ़ाए हैं, चाहे आप Tata Motors की बात करें और चाहे आप यहां पर स्विफ्ट की बात करें, टाटा सुजुकी की बात करें। इनोवेशन करना पड़ेगा वरना काम नहीं चलेगा। जैसा हमने बताया था टोटल 98 पेटेंट्स बना दिए गए हैं। अब एक अमेरिकन कंपनी है जो इलेक्ट्रिक कार मेकर है and they are thinking little different. Tata Motors ने भी बहुत अच्छी तरह से अपना यहां पर इलेक्ट्रिक व्हीकल में झंडे गाड़े हैं और महिंद्रा ने भी, और आपको तो पता ही होगा एलान मस्क जी की टेस्ला कार है उस पर भी बहुत अच्छी तरह से है। बट ये जो नया वेंचर हो रहा है ये क्या कर रहे हैं, थोड़ा सा डिफरेंट व्यू बना रहे हैं और उनका रीजन क्या है कि solar panel in their car could generate up to 1.3 kilowatt per hour. तो देखिए आपकी छत पर ही, गाड़ी की छत पर ही वो सोलर पावर रखेंगे और ये 1.3 किलोवाट पर आवर जनरेट होगी, which offset the mileage losses. By just doing this we are saving about 30% of the battery for being used during the traffic times, he added. अगर आप ट्रैफिक में खड़े हैं तो आपको एसी चलाना पड़ेगा, पर वो एनर्जी कहां से मिलेगी? रूफ टॉप पे आपकी सोलर सेल लगी होंगी, वो डायरेक्टली पावर बैटरी को जनरेट करेगी और चार्ज करेगी। तो ये एक एक्सक्लूसिव इंटरव्यू के बेसिस पर उन्होंने 650 मिलियन टू 1 बिलियन सेटअप किया है मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी इन इंडिया। तो अब इस तरह से सभी कंपनियों को सोचना पड़ेगा। और अच्छी बात यह है कि टाटा पावर के पास ऑलरेडी सोलर सेल है, तो टाटा ग्रुप ने ऑलरेडी अपनी ग्रुप कंपनीज को बताया है कि इस तरह से काम करना पड़ेगा वरना हम पीछे रह जाएंगे कंपटीशन में, और कंपटीशन में एक बार पीछे रह गए तो जो डेप्ट है वो सारा का सारा बढ़ता चला जाएगा। तो इसलिए उन्होंने सोलर पैनल टॉप सब कंपनी पे बनाने की बात चल रही है। Tata planning a set of new EV vehicles 2021 में, और everyone wants bite in the Indian booming electric vehicle industry. But Patel is confident that Indian car maker are just trying to make very cheap price point to enter the market, just like Tata's or any other manufacturers. I think that approach is wrong in my opinion. तो देखिए दोस्तों, आपको थोड़ा इंडियन कंटेक्स्ट भी समझना होगा। पटेल साहब जो अमेरिका में बैठे हैं उनको इतना ज्यादा नहीं पता होगा कि देसी में क्या चलता है यहां पर इंडिया में। अगर आप देखें तो देखिए लोग बाग सबसे पहले क्या सोचेंगे, अगर मुझे एक कार चाहिए तो 3 लाख रुपए की कार अगर मुझे मिल जाएगी सिंपल अपने पर्पस के लिए तो मैं उससे काम चला सकता हूं। और उसके साथ में अगर मैं ईवी की बात करूं और ईवी व्हीकल अगर मेरे को 5 लाख में मिल रहा है तो मैं वो लूंगा। पर प्रॉब्लम यह है कि जो ये नया कंसेप्ट चल रहा है उसकी वजह से 5 लाख की कॉस्ट करीब करीब 7 लाख हो जाएगी। तो काफी लोग सोचेंगे इंडिया में, इंडियन कंटेक्स्ट आपको समझना होगा कि मैं 5 लाख की लूं कि मैं 7 लाख की लूं कि मैं 3 लाख की लूं, और 7 लाख की लेने वाले बहुत कम होंगे, ये तो आपको पता ही होगा दोस्तों। हमारी जो मिडिल क्लास फैमिली है उसके बेसिस पर कार की कॉस्ट एक लग्जरी की तरह से मानी जाती है और उसमें आप जितने कम में खर्च कर सके उतना बेटर रहता है लोगों के लिए। तो ये भी एक सोचना है, बट जैसे जैसे ये इनोवेशन हो रहे हैं tata motors के में, हो सकता है इसको भी एक सस्ते वर्जन में लेके आए। तो देखिए दोस्तों, चैनल का फाइव बाय फाइव रूल हमेशा ध्यान रखना, चाहे स्टॉक ऊपर जाए चाहे स्टॉक नीचे जाए, आपको अपने रूल को फॉलो करना है। इससे आपकी वेल्थ प्रोटेक्शन का बहुत इंपॉर्टेंस रहता है। ये 20 साल के एक्सपीरियंस के बेसिस बोल रहे हैं दोस्तों, एक दिन में हो सकता है आपको फायदा लगे, बट आप ओवरऑल लॉन्ग टर्म में रहेंगे तो ये पोर्टफोलियो स्ट्रेटेजी आपको बहुत अच्छी लगेगी। अब अगर हम टेक्निकल बात करें तो देखिए tata motors ने अगर आज यहां पर इसका एक घंटे का चार्ट देखें तो tata motors ने करीब एक बड़ी रेड कैंडल बनाई है, 278 पर बंद हुआ है tata motors यहां पर। अगर यही चीज अगर आप इसकी Intraday चार्ट पर देखें तो काफी प्रेशर रहा। 3 मिनट का चार्ट दिखाते हैं आपको, तो देखिए 3 मिनट के चार्ट पर सुबह से ही प्रेशर लगा हुआ था स्टॉक पर, और इनफैक्ट इसमें tata motors की भी आज गलती नहीं मानेंगे, आज ओवरऑल मार्केट ही बहुत नेगेटिव था। अगर आप रिलायंस जैसे दिग्गज की बात करें, आज 5% से ज्यादा गिरा हुआ है, और अगर रिलायंस गिरता है तो पूरा मार्केट हिला देता है। रिलायंस, रिलायंस एक दिग्गज कंपनी है और बहुत बड़े लेवल पर उसमें यहां पर अभी जो रिस्ट्रक्चरिंग की है, जिसमें आपके रिटेल आउटलेट में से सारा का सारा रेवेन्यू उनके मार्जिन रिफाइनिंग के साथ ऐड कर दिया है, तो वहां ट्रांसपेरेंसी खत्म हो गई है, इसलिए थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है आगे आने वाले समय में। तो देखिए यहां से ये एक नीचे की तरफ को गिर रहा है भाव, आज शुरुआत में खुला था ऊपर 297 के 300 के आसपास क्लोज हुआ है, और वहां से पहले एक घंटे में ही 278 के आसपास गया, फिर नीचे गिरा 286 पर और उसने फिर 278 का लो बनाया है। तो बंद होते होते नीचे लो लेवल पर गिरना एक साइन होता है कि शायद आगे चलकर ये थोड़ा सा और नीचे का रुख रखेगा दोस्तों। अब अगर हम यहां पर बात करें कि कुछ और पैरामीटर देखें डेली बेसिस पर, तो देखिए हमारी one of our favourite indicator है बुलियंजर बैंड। ये कहां तक नीचे जा सकता है? बैंड बहुत एक्सपेंड हो गया था, हायर रेंज में चला गया था, तो अब जो सबसे पहला इसका रेंज बन रहा है वो करीब करीब ढाई सौ रुपए का रेंज है जहां पर ये आ सकता है। तो ढाई सौ रुपए की बहुत अच्छी डिमांड जोन लग रही है हमें, 250 से लेकर 240 की रेंज रहेगी, आप इसमें अपनी बिडिंग प्राइस लगा सकते हैं। ये बहुत सही एंट्री लेवल होगा पहला लॉट खरीदने के लिए।
अब यही चीज अगर हम आपको दिखाएं आरएसआई पर, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्सेस आपको बता देगा कहां पर एंट्री ना करनी है। तो देखिए आरएसआई के लेवल पर इसकी वैल्यू 80 के ऊपर चली गई है तो वहां एंट्री मत कीजिए कभी भी। देखिए दो जो पॉइंट्स है 278 के ऊपर मंथ एंट्री कीजिए, अभी वापस 278 आ गया है और Price 70 आरएसआई का लेवल 75 के आसपास आ गया है। ये आरएसआई अभी थोड़ा नीचे चलेगा जैसे मार्केट ओवरऑल नीचे है और हमारी उम्मीद है 250 के आसपास आपको ये Price मिल सकता है। साथ ही साथ में अगर इसके साथ में हम यहां पर एक और स्टडी ऐड करें, सुपर ट्रेंड, सुपर ट्रेंड के बेसिस पर आप पता लगा लेंगे कि क्या हो सकती है अच्छी सपोर्ट लेवल। तो 239 का एक बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। देखिए दोस्तों आपको बताई है रेंज 250 से लेकर 240 तक, और वही इन टेक्निकल पैरामीटर के बेसिस पर आए। हमारे चैनल का ऑब्जेक्टिव आपको एजुकेशन प्रोवाइड करना है ताकि ये सारा एनालिसिस आप लॉन्ग टर्म में खुद से कर सके। तो कंक्लूजन की बात सिंपल है, पहली रेंज 240 से 250 जैसा पिछले सेक्शन में बताया है वहां पर खरीदेगा, और दूसरी रेंज आप अगर रखना चाहें तो 225 के आसपास रख सकते हैं। कभी नीजर्क रिएक्शन आया मार्केट में तो वहां पर उठा लीजिएगा, एवरेज कॉस्ट बन जाएगी। I hope आपको ये बात अच्छी लगती है। बायर्स और सेलर्स अभी जरा गुत्थम गुत्था चल रही है दोनों में, और लग रहा है कि सेलर्स का पलड़ा भारी है, सिर्फ TATA MOTORS में नहीं ओवरऑल स्टॉक में। F I Is are in sell mode, तो थोड़ा सा आप संयम रखिए, थोड़ा सा नीचे आने दीजिए, तब खरीदिएगा अगर आपको फ्रेश एंट्री लेनी है। हमारा TATA MOTORS में बुलिश भी शुरू से है, हमने इसका TARGET 250 बताया था शुरू में, वो ऑलरेडी अचीव हो चुका है। इसके बाद हमने इस TARGET को रिवाइज कर दिया है, 400 रुपए का TARGET है आने वाले दो साल के लिए। बाय करके रखिए और होल्ड रखिए, लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा स्टॉक बनेगा आपके लिए। दोस्तों अगर आप Stock Market में लर्निंग करना चाहते हैं और आपको Day Trading कर कर पैसा कमाना है तो आप हमारे साथ जुड़िए। हमारे साथ फ्राइडे के दिन एक नया मेंबर जुड़े हैं, उनको Stock Market का ज्यादा कुछ नहीं पता है पर उनके पास पोर्टफोलियो बहुत बड़ा था, तो उन्होंने फ्राइडे के दिन 65,000 प्रॉफिट कमाया और आज फिफ्टी, सॉरी, 65,000 फ्राइडे के दिन और आज करीब करीब 53,000 प्रॉफिट कमाया है। बहुत खुश है, 8,000 रुपए फीस दिए कुल, और साथ ही साथ में देखिए 1 लाख से ज्यादा दो ही दिन में कमा दिए हैं। अब चाहे तो पूरे बाकी के 20 दिन छुट्टी मनाइए, आपका 1 लाख का रेवेन्यू आ चुका है। तो आपको इस तरह से सोचना है Stock Market में कि कैसे आपको अपना प्रॉफिट कमाना है। अगर आपको ये सारी चीजें सीखनी है, इसके लिए हमने कस्टमाइज कोर्स डिजाइन किया है। एक महीने के लिए महज 8,000 रुपए की फीस है। आप चाहे तो ज्वाइन कीजिए, Bhavnadhir number seven at the rate Gmail I D पर मेल डाल सकते हैं। आपके लिए 4 वीडियो प्रोसेस है, आप चाहे तो देखिए। जय हिंद, जय भारत, आपका दिन मंगलमय हो। Bye guys.